हेलो बॉयज़ एंड गर्ल्स, आपका स्वागत है Commerce ePathshala में। और जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मैं बात करने वाला हूँ Objectives Of Accounting के बारे में। तो अकाउंटिंग के क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं ये हम डिस्कस करेंगे। इसके पहले हम लोगों ने किया कि अकाउंटिंग क्या होता है और उसका क्या डेफिनेशन है। अब हम करने वाले हैं अकाउंटिंग का ऑब्जेक्टिव्स। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो जो बच्चे IGNOU से बीकॉम की पढ़ाई कर रहे हैं, राइट, और ECO 2 का पेपर उनका आता है Accountancy I का, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है। इन सबको मैं एक एक करके डिस्कस करूँगा अपने इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से। तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। उसके पहले कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले मिलती रहे। तो बच्चों देखो, सबसे पहले तो मैं कुछ और चीज़ें बताना चाहूँगा कि आपको अगर इस तरह के इंटरेस्टिंग अपडेट्स और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमें इंस्टाग्राम और ट्विटर पे फॉलो कर सकते हो, जहाँ पे मैं ये सारी चीज़ें शेयर करता हूँ। I will go some time live on Facebook as well, तो आप मुझे वहाँ भी फॉलो कर सकते हो। इन सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिंक जो हैं आपको हमारे चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएंगे। और मैं कोशिश करूँगा कि डिस्क्रिप्शन में भी ये सारी चीज़ें प्रोवाइड कर दूँ ताकि आप एक तरीके से आपको जो है पूरा, पूरा पैकेज जो है वो मिल पाए। ठीक है, so let's start the topic now which is about the objectives of accounting. सबसे पहला पॉइंट है टू मेंटेन सिस्टमेटिक रिकॉर्ड। तो जो सबसे पहला पॉइंट है वो है टू मेंटेन सिस्टमेटिक रिकॉर्ड। आप जो है रिकॉर्ड को सिस्टमेटिकली मेंटेन करने के लिए आप अकाउंटिंग करते हो, है ना। मतलब सपोज कोई ट्रांजैक्शन अगर पहले तारीख को हो रहा है और कोई ट्रांजैक्शन दो तीन चार पाँच ऐसे तारीख को हो रहा है, तो आप उसको सिस्टमेटिक वे में मेंटेन करोगे। मतलब अब आप एक तारीख वाली जो ट्रांजैक्शन है आप उसको एक तारीख को लिखोगे, दो वाली दो तारीख को लिखोगे, दस तारीख वाली दस तारीख को लिखोगे। मतलब इससे क्या होगा ना कि एक सिस्टमेटिक वे में शुरू से लेकर के आखिर तक जो है जो भी ट्रांजैक्शन है वो सजे हुए रहेंगे। तो उस केस में आपको क्या होगा ना कि आपको दिक्कत नहीं होगी। आपने सपोज दस तारीख वाले ट्रांजैक्शन को शुरू में लिख दिया, एक तारीख वाले ट्रांजैक्शन को आपने बाद में लिखा, तो इस तरह से चीज़ें बहुत दिक्कत होती हैं। इसके अलावा सपोज़ आपने बहुत सारी चीज़ें जो है सेल जो है उधार में की हैं या फिर आपने उधार में परचेज़ किया है, तो उसकी रिकॉर्डिंग भी आपको बहुत ही सिस्टमेटिक वे में डे वाइज जो है अलग से करनी होती है, जहाँ पे आपके सारे के सारे जो ट्रांजैक्शंस होंगे वो सिर्फ परचेज से रिलेटेड होंगे या फिर सिर्फ सेल से रिलेटेड होंगे, राइट। तो आपको परचेज़ का अमाउंट क्या है, सेल का अमाउंट क्या है, है ना, इस तरह की चीज़ें जो है आप निकाल पाओगे। तो इसको कहते हैं हम सिस्टमेटिक मैनर में, सिस्टमेटिक चीज़ों मैनर में जो है अकाउंट को रिकॉर्ड करना, ठीक है ना। तो देख लेते हैं बुक में क्या लिखा हुआ है। Accounting is used to maintain systematic record of all financial transactions like purchase and sale of goods, cash receipts and cash payments etc. It is also used for recording various assets and liabilities of the business. तो वही बात बोली गई है कि अकाउंटिंग का जो इस्तेमाल है वो अकाउंट फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स को सिस्टमेटिक वे में रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है। और वो फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स हैं परचेज होना, परचेज करना, सेल करना, या कैश रिसीट रिसीव करना, या कैश पेमेंट करना ETC। और समटाइम्स एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ को रिकॉर्ड करने के लिए भी जो है अकाउंटिंग को सिस्टमेटिक वे में रिकॉर्ड किया जाता है। ठीक है, अगला पॉइंट है टू एसरटेन नेट प्रॉफिट और net loss of the business. ठीक है ना, प्रॉफिट आपको हो रहा है या लॉस हो रहा है आपको अपने बिजनेस में, इसको पता करने के लिए, इसको एसरटेन करने के लिए भी अकाउंटिंग का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है ना, तो ये तो काफ़ी आसान था, मैं इसको थोड़ा पढ़ के बता देता हूँ। अब businessman would be interested in Periodically finding the net result of the business operations, that is whether the business has earned profit or incurred some losses. ठीक है ना। तो एक बिजनेस जो होता है, एक बिजनेसमैन जो होता है, वो पीरियोडिकली ये फाइंड आउट करने की कोशिश करता है। अब देखो पीरियोडिकली वहाँ पे डिफरेंस हो सकता है, सपोज तीन महीने का पीरियड है, है ना, या फिर क्वार्टर है, या फिर हाफ ईयरली है, या फिर ईयरली है। तो पीरियोडिकली एक पीरियड सपोज वो मान लेता है, जनरली पीरियड जो होता है वो एक साल का ही लोग लेते हैं कि एक साल में उनका टोटल प्रॉफिट या लॉस कितना हुआ। लेकिन आप जैसे जैसे बड़ी कंपनी बनते जाओगे, आप हर तीन महीने के प्रॉफिट को भी ट्रैक करोगे, राइट। तो जो भी हो, पीरियोडिकली जो है प्रॉफिट को ट्रैक करने की कोशिश की जाती है ताकि बिजनेस ऑपरेशन से आपको प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ वो पता कर सको, है ना। तो आप proper record of all income and expenses helps in preparing a profit and loss account. और अगर आप प्रॉपर रिकॉर्ड रखोगे इनकम इनकम एंड एक्सपेंसेस का, तो वो जो है आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को प्रिपेयर करने में। And ascertain the result of business operations during a particular period, है ना। तो किसी एक पर्टिकुलर पीरियड में एक तरीके से आपको ये भी पता चल पाएगा कि आपको जो है उस प्रॉफिट एंड लॉस से आपको फ़ायदा हो रहा है या फिर नुकसान हो रहा है, है ना। तो ये दो पॉइंट हो गए। तीसरा पॉइंट है to ascertain the financial position of the business. तो डेफिनेटली अगर आप प्रॉफिट एंड लॉस निकाल पाओगे तो आप ये भी निकाल पाओगे कि आपका जो फाइनेंशियल पोजीशन है आपकी कंपनी का वो क्या है, बैलेंस शीट में आपकी कंपनी कितनी ज़्यादा स्ट्रांग हुई है, on a daily on a daily क्या ऑन रेगुलर ईयर आपको क्या प्रॉफिट हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें जो है, इन सारे सवालों का जवाब जो है आपको अकाउंटिंग से ही मिलता है। The objective, the businessman is also interested in ascertaining the financial position of the business at the end of a particular period. तो हर एक साल, हर एक पर्टिकुलर पीरियड के बाद जो बिजनेसमैन होता है वो इंटरेस्टेड होता है कि वो अपनी कंपनी के फाइनेंशियल पोजीशन को चेक कर पाए या फिर उसको देख पाए। हाउ मच इट ओन्स, कितने कितनी uh, कितने एसेट्स उसके पास है, कितना एसेट उसके पास एक्वायर करके रखा हुआ है। How much it owes to others, कितने रुपए जो है उसको बाहर के लोगों को देने हैं, मतलब उसको उसके ऊपर कितनी ज़्यादा उधारी है। He also he he would also like to know what happened to his capital, क्या उसके कैपिटल के साथ किस तरीके का इस्तेमाल हुआ, है ना, इस तरह की जानकारी। Whether it has increased or decreased or remain constant, उसका जो कैपिटल है क्या वो बढ़ा है, घटा है, या फिर जैसा था वैसा ही रह गया। तो ये सारी जानकारी जो है फाइनेंशियल पोजीशंस से रिलेटेड होती है बिजनेस की, और ये सारी जानकारी जो है बिजनेसमैन लेने की कोशिश करता है। A systematic record of assets and liabilities facilitate the information preparation of position statement called balance sheet which provides the necessary information. ठीक है, तो अगर आप सिस्टमेटिक रिकॉर्ड रखोगे अपने एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ का, तो तो आप जो है एक स्टेटमेंट प्रिपेयर कर कर पाओगे जिसे हम बैलेंस शीट कहते हैं, जिसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको निकल के आती है आपके बिजनेस से रिलेटेड। ठीक है ना, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट था। चौथा पॉइंट है to provide accounting information to interested parties. अब जो इंटरेस्टेड पार्टीज़ हैं, जो आपकी कंपनी में, जिन लोगों ने आपकी कंपनी में पैसे लगाए हुए हैं, या फिर जो कंपनी में जो लोग आपकी कंपनी में काम करते हैं, राइट, या जो आपकी कंपनी को उधार देते हैं या आपसे उधार लेते हैं, वो लोग भी आपकी जो आपकी जो कंडीशन है, जो फाइनेंशियल पोजीशन है, उसको जानने की कोशिश करते हैं, whether you are earning profit on a regular year और नॉट, ये चीज़ें भी जानकारी कर जो है वो लोग लेने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। तो apart from owners there are various parties who are interested in in the accounting information. तो ओनर्स तो इंटरेस्टेड होते ही हैं, उनके अलावा और भी बहुत सारी वेरियस पार्टीज़ होती हैं जो कि इस तरह के इन्फॉर्मेशन में इंटरेस्टेड होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो बात बोली जा रही है दे आर, कौन से वो लोग हैं, वो हैं बैंकर्स, क्योंकि बैंकर्स आपको उधार देते हैं, क्रेडिटर्स जो आपको उधार में सामान देते हैं, टैक्स अथॉरिटीज़ जिनको आप टैक्स पे करते हो, प्रस्पेक्टिव इन्वेस्टर्स, ऐसे इन्वेस्टर जो आप, जो आपकी कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ये सारे लोग, ये सारे लोग आपकी इन्फॉर्मेशन, आपकी कंपनी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो है अपने पास रखना चाहते हैं और हमेशा जो है अपडेटेड रहना चाहते हैं। They need such information to assess the profitability and the financial soundness of the business. आपको अब वो जो इन्फॉर्मेशन है वो उनको इसलिए चाहिए क्योंकि वो देखना चाहते हैं कि उस कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी कितनी है जिनमें उनको इंटरेस्ट है, और उनका जो फाइनेंशियल साउंडनेस है, मतलब वो फाइनेंशियली कितना ज़्यादा मजबूत है, ठीक है। The accounting information is communicated to them in the in the form of annual report. अब ये जो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन है ये उनके साथ कम्युनिकेट किया जाता है या फिर उनके साथ ये जानकारी शेयर की जाती है in the form of annual report. Annual मतलब साल भर का जो रिपोर्ट निकल करके आता है, उस रिपोर्ट के माध्यम से जो है बहुत सारी जानकारियाँ जो मैंने आपको बताई, ये सारी जानकारियाँ जो है उन लोगों के साथ शेयर की जाती हैं, ठीक है। तो ये था objectives of accounting. I hope कि आपको ये लेक्चर काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको ये लेक्चर काफ़ी पसंद आया है तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। और हमें आप फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम और ट्विटर पे, ताकि आप जो है रिसेंटली जो भी चीज़ें मैं कर रहा हूँ उसके साथ आप अपडेटेड रह सकें। और किसी भी तरह का क्वेश्चन अगर है आपके मन में तो आप मुझे इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इसका लिंक जो है आपको हमारे चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। आप हमारे चैनल के अबाउट सेक्शन में विजिट कीजिए और उन सारी चीज़ें जो मैंने लिंक वहाँ पे प्रोवाइड की हैं वहाँ जा कर के आप हमें सब्सक्राइब कीजिए और हमें आप फॉलो कीजिए, ठीक है। तो ये हमारा आज का पूरा लेक्चर था। अगर आपको ये लेक्चर काफ़ी पसंद आया है तो डेफिनेटली लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए। और हम आपसे मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखो। शुक्रिया, thank you, take care and bye bye, have a nice day.